हेलो एवरीवन, मैं कल्पना अपने चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो चलिए देखते हैं। तो देखिए आपका chapter number five history NCERT की सीरीज जो हमारी चल रही है क्लास बारह की हम हिस्ट्री देख रहे हैं। इसके चार चैप्टर आपके ख़त्म हो चुके हैं और हिस्ट्री की जो बुक्स हैं वो आपकी क्लास बारह में कितनी है, क्लास ट्वेल्थ में आपकी तीन बुक्स दी हुई हैं, जिसमें फर्स्ट बुक में ओनली चार चैप्टर हैं। तो वो चार चैप-, चार चैप्टर मैंने आपको चारों चैप्टर करवा दिए हैं। और आज सेकंड बुक है, सेकंड बुक का, सेकंड बुक का आपका ये फर्स्ट चैप्टर है, है ना। चलिए इसको देखते हैं। अब ये चैप्टर आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। कैसे इंपॉर्टेंट है देखिए, इसमें क्या दिया हुआ है, यात्रियों के नज़रिए। देखिए जो यात्रियों के वृत्तांत रहे हैं, जो यात्रियों ने लिख रखा है, है ना, तो उसमें बहुत सारी जानकारी मिली है कि इंडिया में क्या कैसी चीज़ें चलती थी। क्योंकि उन लोगों का क्या है कि वो लोग तो घूमने आए, तो उन लोगों ने चीज़ों को नोट किया कि हाँ ऐसा यहाँ होता है, ऐसा यहाँ होता है, इस प्रकार से चीज़ें रही हैं, है ना। तो यात्रियों के बारे में जानकारी हमें इस चैप्टर में मिलेगी। समाज के बारे में उनकी समझ, उन्होंने क्या देखा, क्या समझा, क्या फिर अपनी बोट, वो नोट लिए थे या बुक्स लिए थे, उसमें क्या नोट करके लिखा हुआ है, है ना। तो ये चीज़ें दी हुई हैं। अब इन्होंने बताया हुआ है कि दसवीं से सत्रहवीं सदी तक लगभग सात सौ साल का इतिहास इन्होंने दिया हुआ है, दसवीं से सात सत्रहवीं सदी तक, है ना। चलिए अब देखिए इसको देखते हैं आगे चैप्टर को। महिलाओं और पुरुषों ने कार्य की तलाश की। ये आम, सॉरी पान के पत्ते, आम के नहीं पान के पत्ते दिखाए हुए हैं किस प्रकार से लोग बाग पान के पत्ते सुपारी या फिर चूना वूना लगा के जो भी लगा हुआ है खाते थे, दिखाया गया है। तो ये चीज़ें भी क्या हैं, ये चीज़ें भी यात्रियों ने देखी हुई हैं कि कैसे खाते थे, कैसे रहते थे, दास प्रथा कैसे थी, सती प्रथा कैसे थी, सब चीज़ दिखाई गई हैं। महिलाओं और पुरुषों ने कार्य की तलाश में प्राकृतिक आपदाओं से बचाव के लिए व्यापारियों, सैनिकों, पुरोहितों और तीर्थयात्रियों के रूप में या फिर साहस की भावना से प्रेरित होकर यात्रा की हैं। कुछ महिलाओं ने भी यात्रा की है, कुछ पुरुषों ने भी यात्रा की है, है ना। वे जो किसी नए स्थान पर आते हैं अथवा बस जाते हैं, निश्चित रूप से एक ऐसी दुनिया को समक्ष पाते हैं जो भूदृश्य या भौतिक परिवेश के संदर्भ में और साथ ही लोगों की प्रथाओं, भाषाओं, आस्था तथा व्यवहार में भिन्न होती हैं। जब हम किसी दूसरे देश में घूमने जाएंगे या कोई दूसरा व्यक्ति हमारे देश में घूमने आएगा तो हमें वहाँ का भूदृश्य अलग मिलेगा, भौतिक परिवेश अलग मिलेगा, वहाँ की हमें प्रथाएं, लोग, लोग अलग मिलेंगे, भाषाएं अलग मिलेंगी, वहाँ की आस्था अलग मिलेगी, वहाँ का हमें व्यवहार भी अलग मिलेगा। इनमें से, इनमें से कुछ इन भिन्नताओं के अनुरूप ढल जाते हैं, कुछ तो ढल जाते हैं, कुछ लोगों को आश्चर्य लगता है और अन्य जो कुछ हद तक विशिष्ट होते हैं इन्हें ध्यानपूर्वक अपने वृत्तांतों में लिख देते हैं।
जो बुक्स वगैरह इनकी मिली हुई हैं, उनको वृत्तांत कहते हैं, जिनमें असामान्य तथा उल्लेखनीय बातों को अधिक महत्व दिया जाता है। कुछ ऐसी चीज़, जैसे मान लीजिए आपने एक जोक सुना होगा कि समोसा जो है, एक अंग्रेज़ जब समोसा देखता है तो ये आश्चर्यचकित रहता है, उसको ये आश्चर्य रहता है कि इसमें अंदर आलू कैसे गया। यही चीज़ है मतलब एक जोक के रूप में बताया गया है। एक जलेबी को जब अंग्रेज़ खाता है तो वो सोचता है कि इस जलेबी के अंदर सीरा कैसे गया, इसका शक्कर का सीरा, है ना। तो वही चीज़ें, कुछ चीज़ें ऐसी आश्चर्यचकित रहती हैं लोगों के लिए जो बाहर से लोग बाग इंडिया यात्रा करने आते हैं। कुछ चीज़ें ऐसी आश्चर्यचकित रहती हैं कि वो लोग फिर क्या करते हैं, अपने वृत्तांत यानी बुक्स में लिख लेते हैं कि हाँ उधर ऐसा होता था, ऐसा होता था। तो वो चीज़ें रही हैं कि वे कहाँ थे हम लोग देखिए इधर पे। हालांकि हम जानते हैं कि वे सभी यात्री इधर पे देखिए, दुर्भाग्य से हमारे पास महिलाओं द्वारा छोड़े गए वृत्तांत लगभग ना के बराबर हैं। महिलाओं के द्वारा वृत्तांत जो लिखे गए थे, महिलाएं आपकी लगभग लगभग कोई भी ऐसी मुख्य महिला नहीं है जिसको यात्री के तौर पर उल्लेख किया गया हो या यात्री के तौर पर आपने हिस्ट्री में बहुत ज़्यादा उसको पढ़ा हो, है ना। तो है नहीं, लेकिन ऐसा नहीं था कि यात्राएं, यात्राओं पर महिलाएं नहीं आई थी। हालांकि हम यह जानते हैं कि वे भी यात्राएं करती थी। सुरक्षित मिले वृत्तांत अपनी विषय वस्तु के संदर्भ में अलग अलग प्रकार के होते हैं। कुछ दरबार की गतिविधियों से संबंधित हैं। कोई कोई यात्री किसी राजा के दरबार में ठहरा हुआ है तो उसने क्या लिखा हुआ है, तो उसने अपने वृत्तांत में दरबार के बारे में लिखा हुआ है। जबकि अन्य कुछ धार्मिक विषयों पर हैं या कुछ स्थापत्य के महत्व या स्मारकों पर केंद्रित हैं। तो डिपेंड करता है कि किस यात्री को किस चीज़ में इंटरेस्ट है। उदाहरण के लिए पंद्रहवीं शताब्दी में विजयनगर शहर अतः सात के सबसे महत्वपूर्ण विवरणों में से एक है, उसको बाद में देख लेंगे। हेरात से आए एक राजनयिक अब्दुर अब्दुर रज्जाक समरकंदी से प्राप्त होता है। कई बार यात्री सुदूर क्षेत्र से नहीं आते थे। उदाहरण के लिए मुगल साम्राज्य में प्रशासनिक अधिकारी कभी-कभी साम्राज्य के भीतर भी भ्रमण करते थे और अपनी टिप्पणियां दर्ज करते थे। यानी जरूरी नहीं कि दूसरे देश से आए, कभी-कभी हमारे देश के लोग बागी वहीं पर रहकर वृत्तांत लिखते रहते थे या अपनी बुक्स में टिप्पणियां दर्ज करते रहते थे। इनमें से कुछ अपने ही देश की लोकप्रिय प्रथाओं तथा जन वार्ताओं और परंपराओं को समझना चाहते थे। मतलब देखिए, इंडिया कोई छोटा तो है नहीं, छोटा सा देश तो है नहीं कि आप एक दिन में घूम के चले आए। तो मान लीजिए कोई एक हिस्से में रहता है एक व्यक्ति, तो वो व्यक्ति इंडिया का ही व्यक्ति पूरे इंडिया में घूम के आएगा। परंपराएं पूरे इंडिया की, प्रथाएं साउथ की कैसी रही, नॉर्थ की, ईस्ट की, वेस्ट की। तो कुछ व्यक्ति इंडिया के ही रहे हैं, उनके भी हमें वृत्तांत मिले हुए हैं। इस अध्याय में हम यह देखेंगे कि उपमहाद्वीप में आए यात्रियों द्वारा किए गए सामाजिक जीवन के विवरणों विवरणों के अध्ययन से किस प्रकार हम अपने अतीत के विषय में ज्ञान ज्ञान बढ़ा सकते हैं। इसके लिए हम तीन व्यक्तियों के वृत्तांतों को ध्यानपूर्वक देखेंगे। एक तो आपका आप देखेंगे अलबरूनी का, बहुत फेमस है, जो ग्यारहवीं शताब्दी में उज्बेकिस्तान आया था। एक तो हम देखेंगे इब्न बतूता, बहुत ही ज़्यादा फेमस है, जो चौदहवीं शताब्दी में आया था। ये ग्यारहवीं में आया था अलबरूनी, इब्न बतूता चौदहवीं में आया था। और मोरक्को से तथा फ्रांसी से फ्रांसवा वर्नियर, इस सत्रहवीं शताब्दी में आया था फ्रांसवा वर्नियर। तो इन तीन लोगों के बारे में हम लोग देखेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि इन, इन्होंने अपने वृत्तांतों में क्या लिखा हुआ है। इसको देखिए, नारियल, कई यात्रियों ने नारियल तथा पान जैसी चीज़ों को असामान्य माना है। मतलब पान का क्या था, सिपाड़ी लगा के, सिपाड़ी लगा के लोग वह क्या करते थे, पान के पत्ते को चबाते थे, है ना। और ये नारियल क्या होता था कि ऊपर से तो बहुत अजीब सा दिखेगा, बाल वाल से लगे हुए जटे वगैरह इसके, और अंदर जब इसको आप खोल के देखेंगे तो इस प्रकार से नज़र आता है। तो ये आश्चर्यचकित बात हो जाती थी, समोसे जैसी, है ना। अंग्रेज़ों के लिए ये बात समोसे जैसी हो जाती थी कि समोसे के अंदर आलू गया तो गया कैसे। चलिए देखिए आगे। पूरी तरह से भिन्न सामाजिक तथा सांस्कृतिक पृष्ठभूमि से आने के कारण ये लेखक दैनिक गतिविधियों तथा प्रथाओं के प्रति अधिक सावधान रहते थे। देशज लेखकों के लिए ये सभी विषय सामान्य थे जो वृत्तांतों में दर्ज करने योग्य नहीं थे। नजरिए में यही भिन्नता ही यात्रा वृत्तांतों को अधिक रोचक बनाती है। यात्री किसके लिए लिखते थे, जैसा कि हम देखेंगे इस प्रश्न का उत्तर अलग-अलग दृष्टांतों में दिया हुआ है। चलिए इसको बाद में देखेंगे। अब इन लोगों ने ये चीज़ बताई हुई है कि जो दैनिक गतिविधियां हमारी थी, तो जो हमारे ही देश के लोग थे उन्हें उन चीज़ों से फर्क नहीं पड़ता था, उन्हें पता था, उन्होंने नारियल देखा हुआ था, उन्होंने पान का पत्ता देखा हुआ था कि हम लोग खाते हैं। लेकिन जो बाहर के लोग आते थे उन्होंने ना तो नारियल देखा था, ना ही उन्होंने पान का पत्ता देखा था। चलिए देखिए इसको आगे। अलबरूनी के उद्देश्य क्या थे? अलबरूनी ने अपने कार्य का वर्णन इस प्रकार किया, उन लोगों के लिए सहायक जो उनसे यानी हिंदुओं से धार्मिक विषयों पर चर्चा करना चाहते थे और ऐसे लोगों के लिए एक सम, सूचना का संग्रह हो जो उनके साथ संबंध होना चाहते थे। हटाइए इसको। चलिए देखिए इधर पे अलबरूनी तथा किताब उल हिंद, तो इसकी अलबरूनी की किताब है किताब उल हिंद। अलबरूनी तथा किताब उल हिंद, तो अलबरूनी की किताब का क्या नाम है? किताब उल हिंद। अब देखिए अलबरूनी ख्वारिज्म से पंजाब तक, यानी ख्वारिज्म से उसने यात्रा शुरू की और पंजाब तक उसने क्या क्या चीज़ें देखी इस बारे में बताया गया है। तो चलिए देखिए इसको। अलबरूनी का जन्म आधुनिक उज्बेकिस्तान में स्थित ख्वारिज्म में हुआ था। तो ख्वारिज्म कहाँ है, इसका जन्म कहाँ हुआ, इस चीज़ को याद करिएगा क्योंकि अलबरूनी इंपोर्टेंट है। अलबरूनी का जन्म आधुनिक उज्बेकिस्तान में स्थित ख्वारिज्म में सन नौ सौ तिहत्तर में हुआ था। ख्वारिज्म शिक्षा का एक महत्वपूर्ण केंद्र था और अलबरूनी ने अलबरूनी ने उस समय उपलब्ध सबसे अच्छी शिक्षा प्राप्त करी थी। वह कई भाषाओं का ज्ञाता था जिसमें उसे सीरियाई भाषा आती थी, फारसी आती थी, हिब्रू आती थी तथा संस्कृत भी शामिल है। हालांकि वह यूनानी भाषा का जानकार नहीं था, पर फिर भी वह प्लेटो तथा अन्य यूनानी दार्शनिकों के कार्यों से पूरी तरह परिचित था, जिन्हें उसने अरबी अनुवादों के माध्यम से पढ़ा हुआ था। जो प्लेटो के प्लेटो और कुछ अन्य यूनानी दार्शनिक आए थे, उन्होंने जो कार्य अपने लिखे हुए थे, उन्होंने जो देखा वो लिखा हुआ था, तो उनकी जो किताबें थी वो अरबी भाषा में अनुवादित कर दी थी।
और जब अरबी भाषा में उनका अनुवाद किया तो अरवल्लू अल अल बरूनी को उस चीज़ का ज्ञान था, है ना। सन सत्रह, दस सौ सत्रह में ख्वारिज्म पर आक्रमण के पश्चात सुल्तान महमूद यहाँ के कई विद्वानों तथा कवियों को अपने हाथ, अपने साथ अपनी राजधानी गजनी ले आए। अंग देखिए, अलबरूनी भी उनमें से एक था। अलबरूनी भी गजनी आ गया। वह बंधक के रूप में गजनी आया था, पर धीरे धीरे उसे यह शहर पसंद आने लगा और सत्तर वर्ष की आयु में अपनी मृत्यु तक उसने अपना बाकी जीवन यहीं बिताया। गजनी में ही अलबरूनी को भारत के प्रति रुचि विकसित हुई। यह कोई असामान्य बात नहीं थी। अठारहवीं सदी, अठारह, आठवीं, सॉरी, आठवीं शताब्दी से ही संस्कृत में रचित खगोल विज्ञान, गणित और चिकित्सा संबंधी कार्यों का अरबी भाषा में अनुवाद होने लगा था। पंजाब के गजनवी साम्राज्य का हिस्सा बन जाने के बाद स्थानीय लोगों से हुए संपर्कों ने आपसी विश्वास और समझ का वातावरण बनाने में मदद की। अलबरूनी ने ब्राह्मण पुरोहितों तथा विद्वानों के साथ कई वर्ष बिताए और संस्कृत धर्म तथा दर्शन का ज्ञान प्राप्त किया भारत के लोगों का। हालाँकि उसका यात्रा कार्यक्रम स्पष्ट नहीं है, फिर भी प्रतीत होता है कि उसने पंजाब और उत्तर भारत के कई हिस्सों की यात्रा की होगी। ग्रंथों का अनुवाद, विचारों का आदान प्रदान, कई भाषाओं में दक्षता हासिल करने के कारण अलबरूनी भाषाओं की तुलना तथा ग्रंथों का अनुवाद करने में सक्षम रहा। उसे बहुत सारी भाषाएँ आती थी। उसने कई संस्कृत कृतियाँ जिसमें पतंजलि का व्याकरण पर ग्रंथ भी शामिल था, का अरबी में अनुवाद कर डाला। अपने ब्राह्मण मित्रों के लिए उसने यूक्लिड, एक यूनानी गणितज्ञ के कार्यों का संस्कृत में अनुवाद कर दिया। मतलब यहाँ से, यहाँ उसने जो इंडिया में ब्राह्मण ब्राह्मण मित्र बना लिए थे तो उनको संस्कृत आती थी। वो उन्हें यूक्लिड का एक यूनानी गणितज्ञ था तो उन उन ब्राह्मणों को ये चीज़ पढ़नी थी, तो उसने क्या किया, उसके कार्यों को संस्कृत में अनुवाद कर दिया पूरा। आगे देखिए, उसके लिखने के समय यात्रा वृत्तांत अरबी साहित्य का एक मान्य हिस्सा बन चुका था, बन चुके थे। वे वृत्तांत पश्चिम में सहारा रेगिस्तान से लेकर उत्तर में वोल्गा नदी तक फैले क्षेत्रों से संबंधित थे। इसलिए हालाँकि देखिए, हालाँकि 1500 ईस्वी से पहले भारत में अलबरूनी कुछ ही लोगों ने पढ़ा होगा। भारत से बाहर कई लोग, कई अन्य लोग संभवतः ऐसा कर चुके थे। देखिए अब इसमें आगे हिंदू, हिंदू नाम कैसे पढ़ा, इसको पढ़ लेना खुद से।
चलिए देखिए किताब उल हिंद। किताब उल हिंद किसकी किसकी किताब है? तो अलबरूनी की, इस चीज़ को याद रखने का। अरबी में लिखी गई अलबरूनी की कृति किताब उल हिंद की भाषा सरल और स्पष्ट है। यह एक विस्तृत ग्रंथ है जो धर्म और दर्शन, त्योहार, खगोल विज्ञान, कीमिया, रीति रिवाज, प्रथा, सामाजिक जीवन, भारतोल तथा मापन विधियाँ, मूर्तिकला, कानून, माप तंत्र विज्ञान आदि विषयों के आधार पर 80 अध्ययनों में विभाजित किया हुआ है। बताइए, इतनी बड़ी किताब लिखी हुई है किताबुल हिंद, 80 अध्यायों में विभाजित है। 80 अध्याय दिए हुए हैं अलग अलग चीज़ों के। कोई अध्याय प्रथाओं पे है तो कोई सामाजिक जीवन पे है, कोई खगोल विज्ञान पे है तो कोई मूर्तिकला, कोई कानून पर है। सामान्यता हालांकि हमेशा नहीं, देखिए सामान्यता जनरली अलबरूनी ने प्रत्येक अध्याय में एक विशिष्ट शैली का प्रयोग किया, जिसमें आरंभ में एक प्रश्न होता था, फिर संस्कृतवादी, यानी बहुत तरीके से इसने उसको बुक को लिखा हुआ है। आरंभ में एक प्रश्न होता था, फिर संस्कृतवादी परंपराओं पर आधारित वर्णन मिलता था और अंत में अन्य संस्कृतियों के साथ एक तुलना मिलती थी। मतलब अगर आप पढ़ेंगे बहुत सरल भाषा लगेगी अलबरूनी की किताब में, किताब उल हिंद में आसानी से समझ पाएंगे। आज के कुछ विद्वानों का तर्क है कि इस लगभग ज्यामितीय संरचना जो अपनी स्पष्टता तथा पूर्वानुमेयता के लिए उल्लेखनीय है का एक मुख्य कारण अलबरूनी का गणित की ओर झुकाव था। गणित की ओर अलबरूनी का झुकाव था। अलबरूनी जिसने लेखन लेखन में भी अरबी भाषा का प्रयोग किया हुआ था, ने संभवतः अपनी कृतियाँ उपमहाद्वीप के उपमहाद्वीप के सीमांत क्षेत्रों में रहने वाले लोगों के लिए लिखी थीं और संस्कृत, पाली तथा प्राकृतिक ग्रंथों के अरबी भाषा में अनुवादों तथा रूपांतरणों से परिचित था। इनमें दंत कथाओं दंत कथाओं से लेकर खगोल विज्ञान और चिकित्सा संबंधी कृतियाँ तथा सभी शामिल थीं। पर साथ ही इन ग्रंथों की लेखन सामग्री शैली के विषय में उसका दृष्टिकोण आलोचनात्मक था और निश्चय रूप से वह उनमें सुधार करना चाहता था। चलिए देखिए आगे। तेरहवीं शताब्दी में ये अरबी पांडुलिपि का एक चित्र जिसमें छठी शताब्दी ईसा पूर्व एथेंस के राजनेता तथा कवि सोलोन को विद्यार्थियों को संबोधित करते हुए दिखाया गया है। चलिए देखिए आगे। इब्न बतूता का रहला, इब्न बतूता आ गया। अलबरूनी पढ़ लिया, आप पढ़ेंगे इब्न बतूता। इब्न बतूता इब्न बतूता की रहला थी और रहला जो रहला एक किताब है, यात्रा वृत्तांत है, इस चीज़ को याद रखिएगा। और दूसरी बात, एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है, हजारों बार कि रहला किसकी किताब है, किताब उल हिंद किसकी किताब है, इस चीज़ को पढ़ लेना आप लोग, रट लेना, सीधी सी बात है। इब्न बतूता का रहला, इब्न बतूता ने रहला लिखा हुआ है, एक आरंभिक विश्व यात्री आगे देखिए, इब्न बतूता द्वारा अरबी भाषा में लिखा गया उसका यात्रा वृत्तांत, याद रखिएगा अरबी भाषा में लिखा हुआ था, जिसे रहला कहा जाता है। चौदहवीं शताब्दी में भारतीय उपमहाद्वीप के सामाजिक तथा सांस्कृतिक जीवन के विषय में बहुत ही प्रचुर तथा रोचक जानकारियां देता है रहला। मोरक्को के इस यात्री का जन्म तेंजिया में हुआ था। इब्न बतूता कहाँ से आया था? मोरक्को से। अलबरूनी कहाँ से आया था? उज्बेकिस्तान से, है ना। तो इसका जन्म कहाँ से हुआ? तेंजियर के सबसे सम्मानित तथा शिक्षित परिवारों में से एक था, जो इस्लामी कानून अथवा शरिया पर अपनी विशेषज्ञता के लिए प्रसिद्ध थी। इन, इस परिवार में इसका जन्म हुआ था इब्न बतूता का। अपने परिवार की परंपरा के अनुसार इब्न बतूता ने कम उम्र में ही साहित्यिक तथा शास्त्ररूढ़ शिक्षा हासिल कर ली थी। ये सारे जो लेखक थे, ये मतलब यात्रा करने वाले यात्री थे, बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट और पढ़े लिखे थे। तब तो उनको इंटरेस्ट था, था, वरना उनको इंटरेस्ट क्यों होगा इन सब चीज़ों में। उन्हें काफ़ी सारी बुक्स पढ़ रखी थी, तो उनको पता था कि यात्रा वृत्तांत कैसे होते हैं, हमें और अच्छी चीज़ें जानकारी के लिए मिलती हैं दूसरे देशों की, तब तो उनको इंटरेस्ट आया, वरना क्यों आता। अपनी श्रेणी के, अपनी श्रेणी के अन्य सदस्यों के विपरीत इब्न बतूता पुस्तकों के स्थान पर यात्राओं से अर्जित अनुभव को ज्ञान का अधिक महत्वपूर्ण स्रोत मानते थे। उसे यात्रा करने का बहुत शौक था और वह नए नए देशों और लोगों के विषय में जानने के लिए दूर दूर के क्षेत्रों तक गया। 1332 से 1333 में भारत के लिए प्रस्थान करने से पहले वह मक्का की तीर्थ यात्रा तथा सीरिया, इराक, फारस, यमन, ओमान तथा पूर्वी अफ्रीका के कई तटीय व्यापारिक बंदरगाहों की यात्रा कर चुका था। इब्न बतूता मध्य एशिया के रास्ते होकर इब्न बतूता सन 1333 में स्थल मार्ग से सिंध पहुंच चुका था। उसने दिल्ली के सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में सुना था। तो कब पहुंचा था ये दिल्ली? जब मोहम्मद बिन तुगलक वहाँ का सुल्तान था। और कला और साहित्य के एक दयाशील संरक्षक के रूप में उसकी ख्याति से आकर्षित हो बतूता ने मुल्तान और उच्च के रास्ते होकर दिल्ली की ओर प्रस्थान किया। सुल्तान उसकी विद्वता से प्रभावित हुआ और उसे दिल्ली का काजी या न्यायाधीश नियुक्त कर दिया। वह इस पद पर कई वर्षों तक रहा, पर फिर उसने विश्वास खो दिया और उसे कारागार में कैद कर दिया गया था इब्न बतूता को। बाद में सुल्तान और उसके बीच की गलतफहमी दूर होने के बाद उसे राजकीय सेवा में पुनः स्थापित किया गया और 1342 में इसे मंगोल शासक के पास सुल्तान के दूत के रूप में चीन जाने का आदेश दे दिया गया था इब्न बतूता को। अपनी नई नियुक्ति के साथ इब्न बतूता मध्य भारत के रास्ते मालाबार तट की ओर बढ़ा, मालाबार तट गया है।
मालाबार तट आपको कहाँ मिलेगा? केरल में। मालाबार से वह मालदीव तथा जहाँ वह अट्ठारह महीने तक काजी के पद पर रहा, अंततः उसने श्रीलंका जाने का निश्चित किया। बाद में एक बार फिर वह मालाबार तट तथा मालदीव गया और चीन जाने के अपने कार्य को दोबारा शुरू करने से पहले वह बंगाल तथा असम भी होके घूम के आया। उसको घूमना पसंद था। वह जहाज़ से सुमात्रा गया और सुमात्रा से एक अन्य जहाज़ से चीनी बंदरगाह नगर चीन पहुंचावे। चीनी बंदरगाह नगर नगर जायतुन पहुँचा, जो आज क्वांछू नाम से जाना जाता है। उसने व्यापार से चीन में यात्रा की और वह बीजिंग तक पहुँच गया। व्यापक से, व्यापक रूप से, सॉरी, व्यापक रूप से उसने चीन में यात्रा की और वह बीजिंग पहुँच गया, लेकिन वह लंबे समय तक नहीं ठहरा। तेरह सौ सैंतालीस में उसने वापस अपने घर जाने का निश्चय किया। चीन के विषय में उसके वृत्तांत की तुलना मार्को पोलो, जिसने तेरहवीं शताब्दी के अंत में वेनिस से चलकर चीन पहुँचा था, ये मार्को पोलो चीन से चीन पहुँचा तो इसने भारत की भी यात्रा की थी बीच में, कि वृत्तांत से की थी। इसने मार्को पोलो का वृत्तांत पढ़ा हुआ था। इब्न बतूता ने नवीन संस्कृतियों, लोगों, आस्थाओं, मान्यताओं आदि के विषय में अपने अभिमत को सावधानी तथा कुशलतापूर्वक दर्ज किया है। हमें यह ध्यान में रखना होगा कि वह विश्व यात्री चौदहवीं शताब्दी में यात्राएँ कर रहा था। वह आज की तुलना में यात्रा करना बहुत कठिन था उस समय पर तथा जोखिम भरा हुआ था। इब्न बतूता के अनुसार उसे मुल्तान से दिल्ली की यात्रा में चालीस और सिंध से दिल्ली की यात्रा में लगभग पचास दिन लगे, इतना टाइम लगता था। दौलताबाद से दिल्ली की दूरी चालीस दिन में पूरी हुई, जबकि ग्वालियर से दिल्ली की दूरी दस दिन में तय कर ली जा, करी जा सकती थी। एकाकी यात्रा, एकाकी यात्रा इसको देख लेते हैं। लंबी यात्राओं में लुटेरे की, लुटेरे ही एकमात्र खतरा नहीं थे कि आप सोचें हाँ भाई लुटेरे नहीं मिले तो अब तो, अब तो सब सही है, नहीं ऐसा नहीं था। और भी सारी चीज़ें जो है खतरा के रूप में थी। यात्री ग्रातुर हो, हो, हो सकता था, बीमार हो सकता था और रहला, रहला से लिया गया एक उदाहरण है। अब रहला इब्न बतूता ने लिखा हुआ है अपने बारे में, मुझे ज्वर, ज्वर ने जकड़ लिया यानी उसको बुखार था बहुत तेज, और मैंने अपने आप को कमजोरी के कारण गिरने से बचाने के लिए पगड़ी के कपड़े को जीन से बांध लिया। अंततः हम ट्यूनिस शहर पहुंचे और वहां के निवासी शेख और काजी के पुत्र का स्वागत करने के लिए बाहर आए। वे हर ओर एक दूसरे के लिए अभिवादन और प्रश्नों के साथ आगे आए, लेकिन उनमें से किसी ने भी मेरा अभिवादन नहीं किया, क्योंकि वहाँ कोई भी ऐसा नहीं था जिससे मेरा परिचय हो। अपने एकाकीपन से मैं इतना उदास हुआ कि अपनी आंखों में आए आंसुओं को रोक नहीं सका और बहुत रोया। पर एक तीर्थयात्री मेरी कुंठा का कारण जानकर मेरे पास आया और मेरा स्वागत यानी अभिवादन किया। तो ये चीज़ इब्न बतूता ने रहला में लिखी हुई है। ये आपका अफगानिस्तान, सिंध, पंजाब से इब्न बतूता द्वारा भ्रमण किया हुआ स्थान बताया हुआ है, ये देख लीजिए इधर से।
सिंध, ऊर्जा, मुल्तान, अजुदाहन, अबुहर, सरस्वती, हंसी, दिल्ली, दिल्ली आ गया। चलिए देखिए इसको आगे। यात्रा करना अधिक असुरक्षित भी था। इब्न बतूता ने कई बार डाकुओं के समूह द्वारा किए गए आक्रमण झेले थे। यहाँ तक कि वह अपने साथियों के साथ कारवां कारवां में चलना पसंद करता था, पर इससे भी राजमार्गों के लुटेरों को रोका नहीं जा सकता। मुल्तान से दिल्ली की यात्रा के दौरान उसके कारवां पर आक्रमण हुआ और उसके कई साथी यात्री और अपनी जान से हाथ धो बैठे थे। जो जीवित बचे उसने इब्न बतूता, उसमें इब्न बतूता भी शामिल था। बुरी तरह से घायल हो चुके थे कुछ लोग, कुछ लोग मर गए थे। डाकू क्या करते थे? डाकू हमला करेंगे उसको, डाकू को आपका धन दौलत छीना छीनना है तो क्या करेंगे? आपको मारेंगे ना। आप आसानी से तो अपना धन दौलत दे नहीं देंगे उनको कि भाई लो ये ले जाओ, नहीं ना, तो वो लोग आपके साथ काट मार करेंगे। चलिए देखिए जिज्ञासाओं का उपभोग। जैसा कि हमने देखा कि इब्न बतूता एक हटीला यात्री था जिसने उत्तर पश्चिम अफ्रीका में अपने निवासी स्थान मोरक्को वापस जाने से पूर्व कई वर्ष उत्तरी अफ्रीका, पश्चिमी एशिया, मध्य एशिया के कुछ भाग, हो सकता रूस भी गया हो, भारतीय उपमहाद्वीप तथा चीन की यात्रा की थी। जब वह वापस आया तो स्थानीय शासक ने निर्देश दिए कि उसकी कहानियों को दर्ज किया जाए। जब वह कहाँ पे पहुंचा? जब वापस अपने मोरक्को पहुंचा। शिक्षा का मनोरंजन, शिक्षा मनोरंजन इब्न जुजाई जिसे इब्न बतूता के सूत्र लेखों को लिखने के लिए नियुक्त किया गया था, उसकी प्रस्तावना में लिखता है। राजा के द्वारा एक शालीन निर्देश दिया गया कि वे इब्न बतूता अपनी यात्रा में देखे गए शहरों का अपनी स्मृति में बैठी गई रोचक घटनाओं का एक वृत्तांत लिखवाएं और साथ ही विभिन्न देशों के शासकों में से जिनमें जिनसे वे मिले हैं उनके महान साहित्यकारों के तथा उनके धर्मनिष्ठ संतों के विषय में बताएं। तदनुसार उन्होंने इन सभी विषयों पर एक कथानक लिखवाया जिसने मस्तिष्क को मनोरंजन तथा कान और आँख को प्रशंसा दी। साथ ही उन्होंने कई प्रकार के असाधारण विवरण जिनके प्रतिपादन से लाभप्रद उपदेश मिलते थे दिए गए दिए तथा असाधारण चीज़ों के बारे में बताया जिनके संदर्भ में अभिरुचि जगी। मतलब वहाँ का जो राजा था मोरक्को का, उसने बताया, उसने बोला इब्न बतूता से कि आप क्या करें और चीज़ें लिखें, आपको जो याद है, आप वहाँ जहाँ जहाँ आप गए जिस जिस शासक से मिले उसके बारे में जो याद है, उस वहाँ के साहित्यिक, वहाँ का धर्म कैसा चलता था, जैसा भी आपको जो भी याद है उस चीज़ के बारे में आप और लिखवाएं। चलिए देखिए आगे इब्न बतूता के पद चिन्ह पर इसको देख लेते हैं। अट्ठा चौदह सौ से अठारह सौ के बीच भारत आए यात्रियों ने फारसी में कई यात्रा वृत्तांत लिखे। उसी समय भारत में मध्य एशिया, ईरान तथा ओटोमन साम्राज्य, ओटोमन साम्राज्य टर्की, टर्की की यात्रा करने वालों ने भी कभी अपने अपने कभी कभी अपने अनुभव लिखे हैं। इन लेखकों ने अल-बरूनी और इब्न बतूता के पद चिन्हों का अनुसरण किया। इनमें से कुछ ने इन पूर्ववर्ती लेखकों को भी पढ़ा। देखिए इनमें से सबसे प्रसिद्ध लेखकों में था अब्दुल रज्जाक समरकंदी, जिसने 1440 के दशक में दक्षिण भारत की यात्रा की थी। किसने? अब्दुल रज्जाक ने। महमूद बली बल्खी, जिसने 1620 के दशक में व्यापक रूप से यात्रा की थी, तथा शेख अली हाजिन, जिसने 1714 के दशक में उत्तर भारत की यात्रा की थी। इनमें से कुछ लेखक भारत में सम्मोहित थे और यहाँ तक कि उनमें से एक महमूद बल्खी ने कुछ समय के लिए संन्यासी भी ये बन चुका था। कुछ अन्य जैसे कि हाजिन भारत से निराश हुए और यहाँ तक कि घृणा भी करने लगे। कुछ लोगों को भारत के कायदे कानून पसंद आए, रीति रिवाज पसंद आए, ज़रूरी नहीं कि सबको आए। कुछ सम्मोहित हुए लेकिन कुछ निराश हो गए उन चीज़ों से, है ना। नज़रिया होता है अपना अपना देखने का। वे भारत में अपने लिए एक उत्सवी स्वागत की आशा कर रहे थे। उनमें से अधिकांश ने भारत को अचंभों के देश के रूप में देखा। कुछ नहीं तो भारत को अचंभों के रूप में देखा, है ना। उसने नारियल जैसा फल देखा किसी किसी ने, तो उस चीज़ में ही उसको अचंभा हुआ। अब देखिए, फ्रांसवा बर्नियर एक विशिष्ट चिकित्सक थे। सत्रहवीं शताब्दी के चित्र में बर्नियर को यूरोपीय पोशाक के रूप में दर्शाया गया है। इसमें देखिए फ्रांसवा बर्नियर, फ्रांसवा बर्नियर चिकित्सक थे। लगभग 1500 ईस्वी में भारत में पुर्तगालियों के आगमन के पश्चात उनमें से कई लोगों ने भारतीय सामाजिक रीति रिवाज तथा धार्मिक प्रथाओं के विषय में विस्तृत वृत्तांत लिखे हुए हैं। उनमें से कुछ चुनिंदा लोगों जैसे कि जेसुइट रॉबर्टो नो नोबिली ने भी भारतीय ग्रंथों को यूरोपीय भाषाओं में अनुवादित किया है। सबसे प्रसिद्ध यूरोपीय लेखकों में से एक नाम था दुआर्ते बरबोसा, जिसने दक्षिण भारत में व्यापार और समाज का एक विस्तृत विवरण लिखा हुआ है। किसने? दुआर्ते बरबोसा ने। कालांतर में 1600 ईस्वी के 1600 ईस्वी के बाद भारत में आने वाले डच, अंग्रेज तथा फ्रांसीसी यात्रियों की संख्या बढ़ने लगी। यहाँ तो इनका राज ही हो गया था ना, ये अंग्रेजी, ये अंग्रेज आ चुके थे, डच, अंग्रेज, फ्रांसीसी ये आ चुके थे कंपनी लगाने के लिए 1600 में, तो यात्रियों की संख्या तो बढ़ेगी ही। इनमें से एक प्रसिद्ध नाम था फ्रांसीसी जौहरी जियो बे बेपी बेपीटस्ट तेवर्नियर, जौहरी जियो बेपीटस्ट तेवर्नियर। ये एक फ्रांसीसी आया था यहाँ पर, जिसने कम से कम छः वर्ष छः बार भारत की यात्रा की। वह विशेष रूप से भारत की व्यापारिक स्थितियों से प्रभावित था। इसने ये भारत का व्यापार देखना चाहता था, है ना। उसने भारत की तुलना ईरान तथा ऑटोमन साम्राज्य टर्की से की। इनमें से कई यात्री जैसे इतालवी चिकित्सक मनु की, कभी-कभी इतालवी चिकित्सक मनु की ये इता, इतालवी से आया था। कभी भी यूरोप वापस नहीं गए और भारत में ही बसकर रह गए। फ्रांस का रहने वाला फ्रांसवा बर्नियर एक चिकित्सक, राजनीतिक, दार्शनिक तथा एक इतिहासकार भी था। कई और लोगों की तरह वह मुगल साम्राज्य में अवसरों की तलाश में आया था। वह सोलह सौ छप्पन से सोलह सौ अड़सठ तक भारत से बारह वर्ष तक रहा और मुगल दरबार से नज़दीकी रूप से ये जुड़, जुड़ता रहा। पहले सम्राट शाहजहां के ज्येष्ठ पुत्र दारा शिकोह के चिकित्सक के रूप में ही रहा और बाद में मुगल दरबार के एक अर्मीनियाई अमीर दानिशमंद खान के साथ एक बुद्धिजीवी तथा वैज्ञानिक के रूप में ये रहा। फ्रांसवा फ्रांसवा बर्नियर। पूर्व और पश्चिम की तुलना की इसने, तो देखिए इसने क्या किया पूर्व और पश्चिम की तुलना में। बर्नियर ने देश के कई भागों की तुलना की और जो देखा उसके विषय में बर्नियर लिखते हैं, वह सामान्य भारत में जो देखता था उसकी तुलना यूरोपीय स्थिति से करता था। उसने अपनी प्रमुख कृति को फ्रांस के शासक लुई लुई चौदहवें को समर्पित किया और उसने कई प्रकार का और उसके कई अन्य कार्य प्रभावशाली अधिकारियों और मंत्रियों को पत्रों के रूप में लिखे गए थे। लगभग प्रत्येक वृत्तांत में बर्नियर ने भारत की स्थिति को यूरोप में हुए विकास की तुलना में दयनीय बताया। जैसा कि हम देखेंगे उसका आकलन हमेशा सटीक नहीं था, फिर भी जब उसके कार्य प्रभावित हुए, सॉरी प्रकाशित हुए तो बर्नियर के वृत्तांत अत्यधिक प्रसिद्ध हुए। आगे देखिए, मुगल सेना के साथ यात्रा, तो इसको आप लोग पढ़ लेना, मुगल सेना के बारे में दिया हुआ है, पढ़ लेना ये लोग, ये आप लोग। इसको देखिए, भारत के विषय में विचारों का निर्माण तथा प्रसार। भारत के विषय में विचारों का सृजन और प्रसार कर यूरोपीय यात्रियों के वृत्तांतों ने उनकी पुस्तकों के प्रकाशन और प्रसार के माध्यम से यूरोपीय लोगों के लिए भारत की एक छवि के छवि के सृजन से छवि के सृजन में सहायता की। बाद में 1750 के बाद जब शेख इत्तिसमुद्दीन तथा मिर्जा अबू तालिब जैसे भारतीयों ने यूरोप की यात्रा की तो उन्हें यूरोपीय लोगों की भारतीय समाज की छवि का सामना करना पड़ा और उन्होंने तथ्यों की अपनी अलग व्याख्या के माध्यम से इसे प्रभावित करने का प्रयास किया। चलिए इसको हटाइए, आगे देखिए। देखिए बर्नियर के कार्य फ्रांस में 1670 से इकहत्तर में प्रकाशित हुए और अगले और अगले पाँच वर्षों के भीतर ही अंग्रेजी, डच, जर्मन, इतालवी भाषाओं में इसका अनुवाद हो गया। 1670 और 1725 के बीच उसका वृतांत फ्रांसीसी में आठ बार पुनर्मुद्रित हो चुका था और सोलह सौ चौरासी तक यह तीन बार अंग्रेजों ने पुनर्मुद्रित कर दिया था। और अरबी तथा फारसी वृतांतों जिसका प्रसार हस्तलिपियों के रूप में होता था और जो 1800 से पहले सामान्यतः प्रकाशित नहीं हुए थे, बुरी तरह विपरीत थे। चलिए आगे देखिएगा।
तो देखिए इन सारे जो है आपके यात्री रहे, इनके बारे में हम लोग देख चुके हैं। एक अपरिचित संसार की समझ, अलबरूनी तथा संस्कृतवादी परंपराएं, इसको हम पढ़ेंगे सेकंड पार्ट में, क्योंकि ये थोड़ा अलग है यहाँ से। मतलब अभी तक हम लोगों ने तीनों लोगों के बारे में पढ़ा, फ्रांसीसी वर्नियर, अलबरूनी, है ना, और इब्न बतूता, इन तीनों के बारे में पढ़ा। अब हम देखेंगे आगे एक अपरिचित संसार की समझ, अलबरूनी तथा संस्कृत संस्कृतवादी परंपराएं, तो इसको देखेंगे सेकंड पार्ट में। चलिए अब मिलते हैं तभी सेकंड पार्ट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।